मोदी जी जब से आया तब से ही हिंदू मुस्लिम शुरू हो गया।
हम भाई भाई एक साथ रहना चाहिए।
पहले तो नहीं था ऐसे।
धार्मिक ध्रुवीकरण के आधार पर चुनाव लड़ा जा रहा है।
मैं भाषा और इस समय हम NewsClick की टीम के साथ खड़े हैं गुवाहाटी में। चुनाव प्रचार यहाँ रुक गया है, छः को मतदान है और उसके बाद पूरा भविष्य मतपेटी में बंद हो जाएगा। इस समय जो लोगों का मत है वे क्या देख रहे हैं, क्या जिस तरह से भाजपा ध्रुवीकरण करना चाह रही है उस ध्रुवीकरण से उसको फ़ायदा होगा, क्या जिस तरह से उसके विकल्प में Congress गठबंधन खड़ा हुआ है जिसके साथ वाम दल शामिल हैं वे अपनी कोई छाप छोड़ पाएंगे, जनता के लिए क्या महंगाई मुद्दा है, किन मुद्दों पर आसाम का मतदाता चुनाव प्रचार खत्म होने के बाद सोच रहा है, आइए इस पर बात करते हैं शाम और रात गुवाहाटी की सड़कों पर।
चुनाव में अभी पूरा बराबर चल रहा है, लेकिन मुद्दा क्या है, हिंदू मुस्लिम कर रहा है और इसलिए थोड़ा दिक्कत है। और जो हाल हुआ है लॉकडाउन का पहले से, पहले हम लोग सोचा था पंद्रह साल Congress ने सरकार किया तो आदमी का हाल खराब हो गया, लूट लिया ऐसा बोला, BJP आ गया बोला ठीक कर लेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा, इसीलिए वो सरकार आया, आदमी को मतदान किया, वोट दिया, तो BJP सरकार आ गया, आके महंगाई बढ़ गया, पेट्रोल का दाम जितना था सेवेंटी फोर से सिक्सटी फाइव ऐसा था, अभी आ गया हंड्रेड का सामना सामने।
कैब जो असम में जो का आ रहा है ना, का सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, उसका अगेंस्ट वोट किया, महंगाई के अगेंस्ट वोट किया।
राजीव गांधी अकॉर्ड है वो 71 कट ऑफ रखता है कि उससे पहले जो लोग आए हैं उनको वो भारतीय नागरिक मानेंगे, और जो नागरिकता संशोधन कानून है वो मानता है कि 2014। तो इसको लेके उस समय आक्रोश था और इस समय हम गुवाहाटी में हैं। गुवाहाटी में पाँच लोगों की मौत हुई थी पुलिस फायरिंग में और उस समय तो बहुत ही संवेदनशील था। तो क्या विपक्ष इसे मुद्दा नहीं बना पाया या लोगों का गुस्सा कम हो गया?
एक तो ये हुआ है कि ये जो जो लोग आंदोलन में शामिल थे या जो नेतृत्व करते थे, उसमें एक एक हिस्सा था यहाँ के कलाकारों का, यहाँ के रंगकर्मी, यहाँ के गायक, यहाँ के कलाकार, ये सारे लोग आंदोलन में थे, सड़क पर उतर आए थे। लेकिन बाद में ये देखा गया कि वो लोग धीरे धीरे शांत हो गए और कोरोना की वजह से जो लगभग एक साल तक सब कुछ ठप रहा, लोग डिस्कनेक्ट हो गए उस मुद्दे के साथ। और जो संगठन, और उसके बाद क्या हुआ कि आंदोलन के दौरान जो लोग सक्रिय थे उन्होंने राजनीतिक दल बना लिया, दो राजनीतिक दल बन गए। तो इससे लोगों को ये लगा कि अच्छा ये भी लगता है कि ये माने राजनीतिक दल के लिए क्यों।
आप अखिल गोगोई की बात कर रहे हैं।
अखिल गोगोई ही नहीं, असम में दो राजनीतिक दल बने हैं, असम जातीय परिषद और रायजोर दल। रायजोर दल का नेतृत्व अखिल गोगोई करते हैं और असम जातीय परिषद का नेतृत्व लुरिन ज्योति गोगोई करते हैं, जो आसू के पूर्व अध्यक्ष थे।
अखिल गोगोई जेल में है, वो लोगों से कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं।
और ये सारा असम में तुल गए थे, हर गाड़ी आ जाएगा ना आपको पैसा देना पड़ेगा दो सौ तीन सौ हज़ार। वो मतलब पहले बहुत अच्छा था, पुराना दिन हम लोग का बहुत अच्छा था, अभी छोड़ दिया हम, फिर पुराना वाला चाहिए हमको, Congress पुराना चाहिए,
पुराना चाहिए।
पुराना ठीक था, बहुत सही था, आज भी सब बोल रहा है अभी।
बहुत अच्छा था, सब लोग खा रहा था अच्छे से। अभी तो मार रहा है ना, अभी अदानी अदानी को खिला रहा है। हम लोग का एयरपोर्ट पहला मुख्यमंत्री लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई का नाम में था, वो भी दे दिया अदानी को, वो भी ट्रेन दे रहा है इधर का।
जो चुनावी वादे थे उनको पूरा नहीं कर पाए। तो अब वो सिर्फ सोचते हैं कि वही हिंदू मुसलमान का फार्मूला आजमा कर जैसे हर जगह जीतते रहे हैं, हम यहाँ भी जीत जाएंगे। लेकिन जो असमिया समाज है, आपको समझना पड़ेगा कि वो सांप्रदायिकता यहाँ पर नहीं रही है, अतीत में भी नहीं रही है। इसको ध्रुवीकरण करके आप बांट नहीं सकते हैं।
लेकिन बहुत बड़े नरसंहार हुए हैं, बहुत बड़े कम्युनल राइट्स तो होते रहे हैं असम में।
नर-, नरसंहार जो हुआ था अतीत में, जो नेल्ली का हुआ था, वह भी आप देखेंगे तो उसके, उसके पीछे कहीं न कहीं दक्षिणपंथी लोगों का हाथ रहा है, जिन्होंने एक डर पैदा किया कि ये जो ब-, लोग आए हैं ये, ये यहाँ के लोगों को अल्पसंख्यक बना देंगे, उनको उत्तेजित किया।
नल्ली। हम्म।
तो असम आंदोलन के समय वह हुआ था। लेकिन आप बाद में देखें, ऐसे अतीत में देखें तो यहाँ पर जो समाज है बहुत ही उदार समाज है। यहाँ पर शंकर देव भी थे तो अजान फकीर भी थे। तो सांप्रदायिकता के आधार पर इस समाज को बांटना मुश्किल है।
एक्चुअली मैडम देखो, हम लोग तो ऐसे पॉलिटिक्स में नहीं है, दुकानदारी है, ऐसे तो हमारा वोट तो डालता है।
नहीं नहीं, आप वोट डालते हैं नहीं डालते हैं? क्या नाम है आपका?
क्योंकि हमारा एक आदमी है, वो बोलेगा।
नहीं नहीं, हम खाली चाहते हैं कि वोट डालते हैं नहीं डालते आप।
हम ओए कलाम
आपकी तो बहुत सुंदर सी दुकान है।
इधर ना सुन ना।
क्या लगता है महंगाई या नौकरी कोई मुद्दा है?
लेकिन महंगा तो सब चीज़ का हुआ है, महंगा कोई चीज़ का कम नहीं हुआ है।
पहले ऐसा था नहीं, मोदी जी जिस दिन से आया उस दिन से सामान का कितना रेट बढ़ गया, सब सामान का रेट बढ़ गया। ये एक सौ ग्राम मीठा तेल का अभी आपका बीस रुपया हो गया। सौ ग्राम मीठा तेल हम अभी लाया आपको दिखाता है, ये देखिए सौ ग्राम मीठा तेल बीस रुपया हो गया। पहले तो ऐसा नहीं था। तो अच्छा दिन आएगा, काहे का अच्छा दिन? अच्छा दिन से तो ज़्यादा अच्छा था पहले का, हमारा बुरा दिन अच्छा था। तो ये मोदी खाली हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम इसी में राजनीति उसको अटका दिया बस।
एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है जो ये कह रही है कि असमिया सभ्यता की रक्षा का सवाल उठ खड़ा हुआ है, और दूसरी ओर बदरुद्दीन अजमल हैं जो ये कह रहे हैं कि अल्पसंख्यकों की सुरक्षा का सवाल है और भाजपा को यहाँ से हटाना है। ये दो बड़े नारे लग रहे हैं।
अभी सबसे ज्यादा क्या मुश्किल रही पाँच साल छह साल में, क्या मुश्किल सबसे ज्यादा? अच्छा,
मुश्किल वाला दौर तो सबसे ये लॉकडाउन ही गया है हम लोग को, मिडिल क्लास वाला लोग के लिए। हाँ, फिर भी हम लोग का जो मालिक है थोड़ा बहुत देख के हम लोग को चलाया, ऐसा बात नहीं है, लेकिन ये लॉकडाउन को लेकर बहुत परेशानी हुआ। फिर सुन के भी अभी और डर डर ही लग रहा है, हाँ जी क्या होगा।
महंगाई क्यों नहीं मुद्दा बनती?
नहीं, महंगाई तो है ना मुद्दा, आप किसी से पूछिए तो महंगाई के बारे में बोलेगा ही।
नहीं, लेकिन वो वोट देंगे, वोट तो हिंदू मुसलमान पे दे देते हैं।
और हाँ, अब जातिवाद वाला जातिवाद वाला अपना करते हैं, आप उनको क्या कहा जाए, हम तो कहते हैं कि जातिवाद वाला कोई नहीं होना चाहिए।
कितना नुकसान हुआ लॉकडाउन?
नुकसान में हम लोग को बोलेगा आ, बोलेगा तो फिफ्टी परसेंट तो देगा एकदम नहीं है हम लोग को। फिफ्टी परसेंट आगे जो बिजनेस था उसका फिफ्टी परसेंट नहीं है अभी, इतना इतना ख़राब हो गया है। हम लोग का पहला तो दो दो स्टाफ था दुकान में, अभी एक स्टाफ हम लोग रखना मुश्किल हो गया, चलाना मुश्किल हो गया।
पहले तो बोला था चीज़ का दाम कमती होगा, अभी क्या चीज़ का दाम कमती हुआ? जैसे हम लोग का रोड चाहिए, रोड ठीक होना चाहिए पहले। हम लोग का गांव का तरफ आदमी है, हम गांव का रोड अभी भी एक ठो भी ठीक नहीं है असम में। ऐसा हाल है, रोड में जाने नहीं सकता है, ऐसा हाल है, अभी भी ऐसा है।
अभी भी ऐसा ही है।
हम सोचा था Congress सरकार BJP आ गया, BJP होने से ठीक होगा, लेकिन वो BJP में ऐसे हो गया। रोड तो अभी तक कुछ ठीक नहीं हुआ है।
आप क्या काम करते हैं?
मैं तो फूट फाट में थो, थोड़ा सा छोटा ऐसे कारोबार करता हूँ, वही करके घर चला रहा है। बाल बच्चा पढ़ता है, मेरा बड़ा बड़ा लड़का हायर सेकेंडरी फर्स्ट ईयर दे रहा है अभी, इस बार दिया। उसको पढ़ाने के लिए बहुत मतलब परेशानी हो रहा है, पैसा नहीं हो रहा है। उसको पढ़ाने के लिए कितना मेहनत कर रहे हैं। तो हम लोग कमाने नहीं सकते हैं, बच्चा कैसे पढ़ाएगा? और मोदी बोलता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, अरे कमाएगा तब ना बेटी को पढ़ाएगा, कमाई नहीं रहेगा तो पढ़ाएगा किससे पढ़ाएगा, खाएगा कहाँ से, पढ़ाएगा कहाँ से?
हम लोग प्राइवेट जॉब, कोई होटल में काम करता है, कोई छोटा फुटपाथ में दुकान बेचता है। अभी आदमी नहीं है, सुबह से रुकता है, बहानी नहीं हो रहा है, खाने का घर में दो और अपना खर्चा कुछ नहीं निकल रहा है।
भाजपा में कुछ डेस्पिरेशन है, आपको ऐसा लगता है जो ये घटनाएं हैं, जैसे गोली चलाना, EVM वाला, ये क्या कुछ थोड़ा सा डेस्परेट है भाजपा?
हाँ, बराक घाटी में थोड़ी सी भाजपा के लिए परेशानी रही है। एक भाजपा की वहाँ पर बराक घाटी में पंद्रह सीटें हैं और भाजपा ने सात सीटों पर कब्जा किया था पिछले विधानसभा चुनाव में। इस बार और उसमें कई ऐसी सीटें थी जहां पर माइनॉरिटी की अच्छी संख्या थी, लेकिन Congress और AIUDF ने अलग-अलग चुनाव लड़ा था, उसका फायदा भाजपा को मिला था। लेकिन इस चुनाव में Congress और AIUDF एक साथ है। दूसरा यह है कि कुछ कैंडिडेट के सिलेक्शन को लेकर भी भाजपा के अंदर अंतर्विरोध है, तो उसको लेकर बराक घाटी में भाजपा की थोड़ी सी बेचैनी निश्चित रूप से है।
AIUDF और Congress ने अलग अलग चुनाव लड़ा था, तो अब इस बार वो साथ साथ चुनाव लड़ रहे हैं। उनके साथ हगरामा महिलारी की पार्टी BPF भी है, जो बोडोलैंड इलाके में एक बड़ी शक्ति है। तो तीनों शक्तियां मिलकर जो गणित है वो भाजपा पर भारी पड़ रही है। शायद इसी कारण से भाजपा हताश होकर कहीं EVM चुरा रही है तो कहीं किसी को खरीद रही है। आपने सुना होगा बोडोलैंड में एक विधायक एक विधायक के लिए लड़ रहे एक उम्मीदवार को एक दिन पहले ही खरीद लिया गया था।
अभी देखिए मतदान आदमी लाइन खड़ा होकर वोट मार रहा है, अच्छे से परिवर्तन करेगा, कुछ देखेगा। लेकिन क्या हो रहा है, किसी का प्राइवेट गाड़ी में मशीन मिल रहा है मतदान का बाद में, किसी का जाके एमएलए का मंत्री का गाड़ी में मिल गया, अपना जिसका सरकार है इनका।
आपका कहना है कि गड़बड़ी कर रहे हैं EVM में।
गड़बड़ी तो होगा, गड़बड़ी होगा तो सरकार तो वोट डालना मतदान करना जरूरी नहीं है।
बोडोलैंड का जो की जो बारह सीटें हैं और हग्रामा मोहलारी के लीडरशिप में जो BPF है, वो बारह सीटें BJP के साथ थी, जो अब नहीं हैं। हग्रामा मोहलारी Congress महागठबंधन के साथ है और भाजपा ने जिनके साथ वहाँ पर बीटीसी में परिषद का गठन किया है, यूपीपीएल, प्रमोद बोड़ो बहुत अच्छे आदमी हैं, आंदोलनकर्मी हैं, ईमानदार हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन एक राजनीतिक पार्टी का संचालन करना और तुरंत विधानसभा चुनाव हो गया है तो वो उस ढंग से ऑर्गेनाइज कर नहीं पाए हैं। जबकि आज के दिन में हग्रामा बहुत ही सीजन्ड पॉलिटिशियन हो गए हैं, वो पॉलिटिक्स की हर चीज़ को जानते समझते हैं। तो वहाँ पर कितनी सीटें ये भाजपा गठबंधन जीतेगी ये कहना मुश्किल है। और वहाँ पर हग्रामा जितनी सीटें जीतेंगे वह नुकसान BJP का होगा। और BJP के लिए एक प्लस पॉइंट था कि वो बारह सीटें सरप्लस थी। हालांकि पिछले विधानसभा चुनाव में असम गण परिषद और भारतीय जनता पार्टी मिलकर वो बहुमत ले आए थे, लेकिन फिर भी उसमें गठबंधन था तो BPF के साथ, तो उसमें उसकी एक ताकत बनी हुई थी। तो निश्चित रूप से मुझे बोडोलैंड में भारतीय जनता पार्टी को नुकसान दिख रहा है।
असम में यह खौफ बहुत तगड़ा हो गया है कि हम वोट किसको देंगे और जाएगा कहाँ, EVM कहाँ जाएगी, किसके पास जाएगी, क्या जो मतदान है वह सुरक्षित है कि नहीं। शायद इस समय असम के मतदाता के सामने यह बहुत बड़ी चिंता का सवाल है और इस चिंता की पीछे बहुत ठोस वजहें हैं। जिस तरह से EVM इधर से उधर हुई, भाजपा नेताओं के पास मिली, जिस तरह से गोलियां चल रही हैं, जिस तरह से हिंसा का दौर चलने की आशंका हो रही है, उसमें असम में मतदान जनता किसे करेगी और चुन के कौन सी सरकार आएगी, यह आशंका तेजी से बलवती हो रही है।